उसी के साथ ना आपको हर एक चैप्टर से रिलेटेड कुछ इस तरह का चैप्टर्स का चेकलिस्ट बना लेना जरूरी है। देखो NEET 2024 का रिजल्ट अगर देखा जाए तो उसके अकॉर्डिंग इस बार कट ऑफ जो है बहुत ज़्यादा हाई रहने वाला है, तो हो सकता है कि NEET 2025 का भी कट ऑफ हाई जाए, इसलिए ना अभी से ही आपको अच्छे से प्रिपरेशन करना स्टार्ट करना होगा। हेलो दोस्तों, तो क्या हाल चाल। तो complete month wise planner to crack NEET 2025। देखो अगर तुम मंथ वाइज प्लानिंग नहीं करोगे, कब क्या पढ़ना है कैसे पढ़ना है, तो आप टाइम पे सिलेबस कंप्लीट नहीं कर पाओगे। इससे होगा क्या कि नीट भी क्रैक नहीं कर पाओगे। तो इस वीडियो में आपको वही बताऊंगा कि किस मंथ में कितने चैप्टर्स पढ़ना है, किस तरह का आपका ट्रैक चार्ट होना चाहिए, क्या क्या चीज़ें करना जरूरी है ताकि टाइम पे सिलेबस भी कंप्लीट हो, नीट भी क्रैक कर पाओ। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखो अभी आपके पास एक्जैक्टली टेन मंथ्स के अराउंड है, बट आपको सिलेबस कंप्लीट करने का टारगेट रखना है सेवन मंथ्स के अंदर, ताकि आप बाकी के थ्री मंथ्स ना रिवीजन पे, मिस्टेक सुधारने पे, इन सब चीज़ों पे दे सको। उसी के साथ ना अभी आपका लेवल क्या है वो भी जानना जरूरी है। जीरो परसेंट पे हो, टेन परसेंट कंप्लीट है, twenty percent, fifty percent syllabus complete है, उसी के अकॉर्डिंग आपको प्रिपरेशन करना है। इसके लिए आपको पूरा सिलेबस एनालिसिस करना जरूरी है कि कितने चैप्टर्स आपने कंप्लीट कर रखा है। अगर आपने दस चैप्टर बीस चैप्टर कंप्लीट कर रखा है तो वो लिखोगे। जितने भी चैप्टर्स कंप्लीट कर रखा है उसका आप पूरा लिस्ट बना लोगे। चाहे आपका बेसिक्स कंप्लीट है तो वो भी आपको लिखना जरूरी है, चाहे आप जीरो परसेंट पे हो उसी के अकॉर्डिंग आपको प्रिपरेशन करना स्टार्ट करना होगा। तो अभी आपके पास टोटल चैप्टर्स है सेवेंटी नाइन बोल सकते हो या फिर एटी वन बोल सकते हो। उसी के साथ अभी आपको स्टार्ट कैसे करना, स्टार्ट के लिए अभी सबसे पहले तो आपको अपना वीकनेस जानना जरूरी है। चाहे आप किसी चीज़ से आप एडिक्टेड हो या फिर आपका कोई सब्जेक्ट वीक है, जो भी है, आपको अपना वीकनेस जानना जरूरी है और उन सब चीज़ों को ठीक करना जरूरी है। क्योंकि वीकनेस पे काम नहीं करोगे तो आगे चल के यही सब चीज़ आपका टाइम वेस्ट करेगा, अच्छे से प्रिपरेशन नहीं कर पाओगे। अगर आप नीट के लिए सीरियस हो तो इस पर काम करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसी के साथ अभी आपको स्टडी लेवल भी जानना जरूरी है आपका, कि आप कितना घंटा स्टडी कर पाते हो, दो घंटा, तीन घंटा। उसी के साथ आप कंसिस्टेंट रह पाते हो कि नहीं, आप लेजीनेस तो नहीं करते हो, प्रोक्रास्टिनेट तो नहीं करते हो, वो सब चीज़ आपको जानना जरूरी है। और उसी के साथ आपको किसी भी हाल में कंसिस्टेंसी मैनेज करना ही है अगर आप नीट क्रैक करना चाहते हो। उसी के साथ अभी आपको अपना स्टडी इंप्रूवमेंट रेगुलर बेसिस पे करते रहना है। तो ये सब चीज़ आप कैसे कर सकते हो, इसके लिए मैंने डिटेल वीडियो बना रखा है, उस वीडियो को जाके देख लो, वहां से सब कुछ आपको समझ में आ जाएगा। अब उसी के साथ हर मंथ जो आपको करना जरूरी है और हर रोज करना जरूरी है, सबसे पहले तो लेक्चर रेगुलर बेसिस पे आपको देखना ही है और लेक्चर आपको किसी दिन भी मिस नहीं करना है, ठीक है। और टाइमिंग आपका फिक्स रहना चाहिए। NCERT आपको रेगुलर बेसिस पे रीडिंग मारना जरूरी है। NCERT मिस करोगे तो भाई बहुत बड़ी गलती करोगे। और नोट्स भी आपको रेगुलर बेसिस पे तो बनाना ही है लेक्चर देखने के साथ साथ। और क्वेश्चन प्रैक्टिस आपको पेज वाइज करना होगा, यानी कि जितने भी पेजेस आप कंप्लीट कर रहे हो NCERT से, उससे रिलेटेड क्वेश्चन प्रैक्टिस करना है। उसी के साथ आपको PYQs भी करना जरूरी है, चैप्टर वाइज टॉपिक वाइज आपको PYQs करना है। अपना प्रोग्रेस नोटबुक भी रखना है और मिस्टेक नोटबुक भी रखना है। और साथ ही साथ आपको रेगुलर बेसिस पे ना रिवीजन करते रहना है, क्विक नोट्स के थ्रू वीकली बेसिस पे भी आपको रिवीजन करना है और टेस्ट भी आपको देना जरूरी है मंथली, वीकली। उसी के साथ ना आपको हर एक चैप्टर से रिलेटेड कुछ इस तरह का चैप्टर्स का चेकलिस्ट बना लेना जरूरी है। ये आपको ना पूरा पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा, इसको प्रिंट आउट करके अपने सामने रख सकते हो। इसमें आपको सिंपली करना क्या है, सबसे पहले आपने लेक्चर कंप्लीट किया कि नहीं उसमें आप टिक लगा दोगे।
NCERT आपने कितना बार रीडिंग मारा, एक बार रीडिंग मारा तो एक बार लिखोगे, दो बार मारा तो दो बार लिखोगे। उसी के साथ आपने एक्सरसाइज में कितने क्वेश्चन प्रैक्टिस किया, हंड्रेड किया, टू हंड्रेड किया, वो सब कुछ आपको यहाँ पे लिखना है। मॉक टेस्ट आपने दिया कि नहीं, यानी कि जितने चैप्टर्स कंप्लीट किया उससे रिलेटेड आपने मॉक टेस्ट दिया कि नहीं, वो सब चीज़ भी करना जरूरी है। रिवीजन आपने कितना बार किया, एक चैप्टर को आपने एक बार किया है, दो बार किया है, तीन बार किया है, वो सब चीज़ आपको लिखना है। और क्या इस चैप्टर में कोई बैकलॉग रह गया तो उस बैकलॉग को भी यहाँ पे लिख देना है। इन सब चीज़ों को ना आपको रेगुलर बेसिस पे आपको अपडेट करते रहना है खुद का ट्रैक रखने के लिए, ताकि आप हर एक चीज़ नोट करके देख पाओ कि क्या क्या मेरा कंप्लीट हुआ, क्या क्या नहीं हुआ, उसी के अकॉर्डिंग अपना प्रिपरेशन कर पाओ। टेलीग्राम चैनल का लिंक जो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जाके आप डाउनलोड कर सकते हो। टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लेना। और साथ ही साथ एक इंपॉर्टेंट चीज़ बता दूं, देखो NEET 2024 का रिजल्ट अगर देखा जाए तो उसके अकॉर्डिंग इस बार कट ऑफ जो है बहुत ज़्यादा हाई रहने वाला है, तो हो सकता है कि NEET 2025 का भी कट ऑफ हाई जाए। इसलिए ना अभी से ही आपको अच्छे से प्रिपरेशन करना स्टार्ट करना होगा, क्योंकि अगर आप आज नहीं पढ़ते हो, कुछ दिन मिस करते हो, तो उसके वजह से कुछ क्वेश्चंस भी मिस कर सकते हो। और अगर आप नीट एग्जाम में एक भी क्वेश्चन छोड़ के आते हो तो आपका रैंक काफ़ी ज़्यादा पीछे चले जाएगा। इसलिए आपको आज से ही और अभी से मेहनत करना स्टार्ट करना होगा और साथ ही साथ आपको रेगुलर बेसिस पे भी क्वेश्चन प्रैक्टिस करते रहना होगा। और अगर मैं पेज वाइज क्वेश्चन प्रैक्टिस की बात करूँ तो इसके लिए इंपॉर्टेंट है NCERT Abhyas Batch, जो कि एक्यूरेसी के लिए बहुत ज़्यादा जरूरी है। तो इसलिए आपको रेगुलर बेसिस पे NCERT तो पढ़ना ही है और NCERT Abhyas Batch से क्वेश्चन प्रैक्टिस आपको करते जाना है। तो अगर आपको NCERT Abhyas Batch के बारे में नहीं पता तो ये जो है नीट प्रिपरेशन सेल की तरफ से लॉन्च किया गया है। इसमें सबसे बड़ा फीचर यही है कि आपको NCERT के हर एक पेज से रिलेटेड क्वेश्चन मिल जाएगा और Video Solutions भी मिल जाएगा। सपोज आपने NCERT से पाँच दस पेज कंप्लीट कर लिया, आप उससे रिलेटेड क्वेश्चन प्रैक्टिस करना चाहते हो, सिंपली इस ऐप को ओपन करोगे और उन सब पेजेस को सिलेक्ट करोगे, फिर आप क्वेश्चन प्रैक्टिस कर सकते हो। दूसरा सबसे बड़ा फीचर यही है कि आपको जो है लास्ट ट्वेंटी फाइव ईयर्स का PYQ मार्क किया हुआ NCERT मिल जाएगा, यानी कि NCERT के किस पेज से कौन से टॉपिक से किस लाइन से ऑलरेडी क्वेश्चन आ चुका है वो आपको मार्क किया हुआ मिल जाएगा, ताकि आप उससे रिलेटेड क्वेश्चन प्रैक्टिस कर पाओ और हर एक क्वेश्चन का आपको Video Solutions भी मिल जाएगा। बट यही नहीं, नीट एग्जाम में जितने भी क्वेश्चन आते हैं हर टाइप के क्वेश्चन आपको मिल जाएगा, लाइक असर्शन रीजनिंग टाइप के क्वेश्चन हो गया, डायग्राम बेस्ड क्वेश्चन हो गया, स्टेटमेंट बेस्ड हो गया, लेबलिंग टाइप क्वेश्चन हो गया, मैच टाइप क्वेश्चन हो गया, सीक्वेंसिंग टाइप क्वेश्चन हो गया, ग्राफ इंटरप्रिटेशन टाइप क्वेश्चन हो गया, PYQ टाइप क्वेश्चन हो गया, हर टाइप के क्वेश्चन मिल जाएगा, ताकि आप हर तरफ से प्रिपेयर हो पाओ, नीट क्रैक कर पाओ। और उसी के साथ फर्स्ट थाउजेंड स्टूडेंट्स के लिए एक बहुत बड़ा ऑफर है, A R power up course free of cost मिल सकता है आपको, जिसमें आपको जितने भी असर्शन रीजनिंग टाइप के क्वेश्चन हो गया, स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन हो गया, मैच टाइप क्वेश्चन हो गया, ग्राफ इंटरप्रिटेशन टाइप क्वेश्चन हो गया, हर टाइप के क्वेश्चन आपको एक ही जगह पे मिल जाएगा, ताकि आपको कहीं और जाने की जरूरत ना पड़े क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए, क्योंकि इस टाइप के क्वेश्चन लास्ट कुछ ईयर से बहुत ज़्यादा पूछे जा रहे हैं। तो ये कोर्स फ्री ऑफ कॉस्ट मिल सकता है अगर आप NCERT Abhyas Batch ज्वाइन करते हो, जो कि आपको टू ट्रिपल नाइन रुपीज़ में मिल जाएगा। और उसी के साथ अगर आप कॉम्बो पैक लेते हो, यानी कि NCERT Abhyas Batch के साथ बुक्स का पैकेज लेते हो, जिसमें आपको एट मॉड्यूल्स मिल जाएगा, जो कि आपको फोर ट्रिपल नाइन रुपीज़ में मिल सकता है, तो उसके साथ भी ये कोर्स आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगा। तो अगर आप नीट के लिए सीरियस हो, नीट क्रैक करना चाहते हो, टाइम बचाना चाहते हो, क्वालिटी क्वेश्चन प्रैक्टिस करना चाहते हो, तो इस बैच को जरूर ज्वाइन कर लेना। लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है। तो चलो वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो अब मैं बात करता हूँ फर्स्ट मंथ के बारे में। देखो अगर आप बेसिक्स लेवल पे हो तो आपको जो है six to eight chapter first महीने में करना ही है, जो कि आपका बेसिक्स वाले चैप्टर ही करना है, ठीक है। और सिक्स टू एट चैप्टर्स करना उतना ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है अगर आप सीरियस हो और इजी टाइप के चैप्टर्स ही करना है। अगर आप इंटरमीडिएट लेवल पे हो तो आपको दस चैप्टर किसी भी हाल में करना है, एडवांस लेवल पे हो तो आपको बारह चैप्टर किसी भी हाल में करना है।
यानी कि आपने पहले पढ़ रखा है, दोबारा रिवीजन करने वाले हो तो बारह चैप्टर तो आराम से कर सकते हो। और ध्यान रहे फर्स्ट महीने में आपको ईजी टाइप के चैप्टर्स ही चूज करना है और बायो में आपको जो मॉडरेट टाइप के चैप्टर्स चूज करना है, क्योंकि आपका हो सकता है कि पढ़ने में मन ना लगे, तो इसलिए आप ईजी टाइप के चैप्टर्स करोगे ज़्यादा बेटर रहेगा। और साथ ही साथ आपको ये भी बता दूं कि आपको दो पार्ट टेस्ट देना है अगर पॉसिबल हो। अगर आप कोचिंग के अकॉर्डिंग पढ़ रहे हो तो पार्ट टेस्ट उसके अकॉर्डिंग भी दे सकते हो। और डेली और वीकली टारगेट सेट करके आपको स्टडी करना है, जिसके लिए एक वीडियो आने वाला डिटेल वैसे कि कैसे आपको टारगेट सेट करना है, उस वीडियो को जरूर देख लेना। मंथ टू की अगर मैं बात करूँ तो पूरा इंप्रूवमेंट पे फोकस रहेगा, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा इंप्रूवमेंट करना है इस मंथ में, जिसमें आप आठ चैप्टर्स को किसी भी हाल में कंप्लीट करना है अगर आप बेसिक से स्टार्ट कर रहे हो। और साथ ही साथ ध्यान रहे कि आपका जो भी वीकनेस है वो पूरी तरह से ऑलमोस्ट लिमिट में आ जाना चाहिए, एटलीस्ट फिफ्टी परसेंट तो आ जाना चाहिए। और स्टडी आवर आप मैक्सिमम कर पाओ ये बात का भी ध्यान में रखना है। और कंसिस्टेंसी तो आपको रेगुलर बेसिस पे मैनेज करना ही है और इसमें आपका कोई टेंशन नहीं होना चाहिए सेकंड मंथ से। फर्स्ट महीने में हो सकता है दिक्कत हो, बट सेकंड मंथ से आपका पूरा कंसिस्टेंसी आ जाना चाहिए। और साथ ही साथ आपको जो ईजी टू मॉडरेट टाइप के चैप्टर चूज करना है और बाकी सब चीज़ें सेम हो रहेगा आपका। उसके बाद अगर मैं मंथ थ्री फोर फाइव मंथ की बात करूँ तो यहाँ पे मैक्सिमम फोकस किस पे रहेगा आपका, फिजिक्स एंड केमिस्ट्री पे। यहाँ पे मैक्सिमम ट्राई करना है कि फिजिक्स केमिस्ट्री के जितने भी चैप्टर्स हैं ऑलमोस्ट आपका कंप्लीट हो जाना चाहिए, डिफिकल्ट टाइप के जितने भी चैप्टर्स हैं, ताकि बाद वाला टाइम बायोलॉजी पे ज़्यादा फोकस रख पाओ। अगर आप कहीं पे गलती करते हैं तो उन सबको सुधारने पे दे पाओ। तो थर्ड मंथ में आपको एटलीस्ट दस चैप्टर करना है और फोर्थ मंथ में आपको बारह चैप्टर करना है एटलीस्ट, और फिफ्थ मंथ में आपको जो बारह से तेरह चैप्टर करना ही है। तो किस सब्जेक्ट में कितना चैप्टर चूज कर सकते हो यहाँ पे मैंने आपको बता दिया, ठीक है। उसके साथ आपको जो फुल टेस्ट आपको एटलीस्ट पाँच से छह देना है तीन महीने में, और उसी के साथ आपको जो पार्ट टेस्ट भी देना है एटलीस्ट दस, या फिर आप आठ भी दे सकते हो, या फिर जितने भी होते कोचिंग के अकॉर्डिंग उसके अकॉर्डिंग भी दे सकते हो। और साथ ही साथ ध्यान रहे कि आपको स्पीड इंप्रूवमेंट पे फोकस करना है, यानी कि जल्दी जल्दी क्वेश्चन प्रैक्टिस कर पाओ वो भी ध्यान में रखना है, और एक्यूरेसी मैनेज करने पे ज़्यादा फोकस रखना है, यानी कि कोई भी क्वेश्चन अगर प्रैक्टिस कर रहे हो तो उसमें एक्यूरेट होना होगा। और साथ ही साथ स्टॉप वॉच रेडी करके क्वेश्चन प्रैक्टिस करना ताकि आप टाइम भी मैनेज कर पाओ, और बाकी सब चीज़ें ऑलमोस्ट आपका सेम ही रहेगा। उसके बाद अगर मैं मंथ सिक्स एंड सेवन की बात करूँ तो सिक्स मंथ में आपको जो है फोर्टीन टू फिफ्टीन चैप्टर्स किसी भी हाल में कंप्लीट करने की कोशिश करना है, और सेवन मंथ में आपका जो है fifteen to sixteen chapters almost complete हो जाना चाहिए किसी भी हाल में, जिसमें आपका बायो फोकस्ड पूरा चैप्टर्स रहेगा। तो सेवन मंथ में फिजिक्स के जितने भी लास्ट चैप्टर्स हैं उन सबको कंप्लीट करने की कोशिश करोगे, अगर एक दो बाकी भी रह जाता है कोई दिक्कत नहीं, और केमिस्ट्री के जितने चैप्टर्स हैं वो सब भी आपका कंप्लीट हो जाना चाहिए। और फुल टेस्ट आप दो महीने में एटलीस्ट चार देना ज़्यादा जरूरी है, अगर नहीं दे पाओ तो तीन तो एटलीस्ट आपको देना ही है। उसके बाद अगर मैं मंथ एट नाइन टेन की बात करूँ तो यहाँ पे आपका पूरा रिविजन फोकस्ड रहेगा, जिसमें आपको टेस्ट तो मंथली बेसिस पे आपको जो है पाँच से छः तो किसी भी हाल में देना ज़रूरी है, और टेस्ट को एनालिसिस भी करना है, यानी कि टेस्ट में कितने क्वेश्चन सॉल्व कर पाए कितने नहीं कर पाए। अगर कोई क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर पाए उससे रिलेटेड ऑलरेडी चैप्टर पर रखे हो तो उस क्वेश्चन से रिलेटेड टॉपिक को अच्छे से आपको पढ़ना ज़रूरी है। और उसी के साथ जितने भी इनकम्प्लीट चैप्टर्स है या फिर बैकलॉग है उन सबको आपको जो है एट मंथ में आपको पूरा कंप्लीट कर लेना है, ताकि नाइन्थ और टेंथ मंथ पूरी तरह से फोकस रहे आपका रिविजन पे। और उसी के साथ आपको क्वेश्चन प्रैक्टिस करना है, बट क्वालिटी क्वेश्चन होना चाहिए, हाई क्वालिटी टाइप के क्वेश्चन प्रैक्टिस करना है। और साथ ही साथ आपको तो PYQs करना ही है, बट PYQ से रिलेटेड टॉपिक को भी अच्छे से पढ़ना जरूरी है। और उसी के साथ अपने मिस्टेक्स पे तो ज़्यादा से ज़्यादा काम करना है, कोई भी मिस्टेक आपका नहीं रहना चाहिए, ये बात का ध्यान रखना है। तो कुछ इस तरह का आपका मंथली प्लानिंग होगा अगर आप नीट क्रैक करना चाहते हो। अगर आप चाहते हो कि मैं आपको मंथली टारगेट भी दूं तो आप कमेंट सेक्शन में बोल सकते हो। तो नीट से रिलेटेड और भी बहुत सारे वीडियोस आने वाला है, चैनल को सब्सक्राइब करके रख सकते हो। तो बस मुझे आपको यही बतानी थी, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you.